जै श्री कृष्णा जब कभी आप किसी की तरफ आसक्त हो जाएं किसी को देखने के लिए जब मन विचलित होने लगे या जो आपके पती हैं उनको ही अपने वश में करना हो अपने जीवन साथी को अपने वश में करना हो तो इस मंत्र का प्रियोग करें इस मंत्र का रात्री काल में 21 बार आपको एक लौंग पर अविमंत्रित करना है इसको इसका जब कीजेगा 21 बार किसी लौंग के उपर और रोज उस लौंग को उसको अपने पती के खाने में मिला दीजेगा ये प्रयोग आपको साथ दिन तर करना है इसमें ध्यान में रखने वाली बात ये है कि जब आप ये प्रयोग करें तो कोई एकांत स्थान हो जहां पर कि इस क्रिया को करते हुए कोई देखे ना ये क्रिया आपको एकांत में करनी है और कोई भी दूसरी आत्मा आपके आसपास ना हो इसके adverse effect बहुत हैं अगर आपने इन शर्तों को नहीं माना तो लेने के देने भी पड़ सकते हैं इसको तब ही करें जब आप सब कुस ट्राइ कर चुके हो और कुछ भी काम ना कर रहा हो तो ये रामबान इलाज आपके पती को आपका गुलाम बना देगा जैसा आप कहोगे यू समझे वो चाहे कितना ही पत्थर दिल क्यों न हो आपकी बात मानेगा ही मानेगा बस आपको करना इतना है कि एक लॉंग पर 21 बार इस मंत्र को अभी मंत्रित करना है और रोज सुबह या कभी भी जब भी आप चाहें खाने में मिलाकर दे दीजेगा चाहे तो इसकी सबजी बनाईए चाहे इसको उपर से डाल दीजे याद रहे लॉंग का जो उपर फूल होता है वो आपको तोड़ कर डालना है पूरा लॉंग नहीं डालना 21 बार अभिमंत्रित करके ये मंत्र और दीजी अपने पती को या फिर अपने साथी को जिसको भी आप आकरशित करना चाहें आप इससे किसी को भी आकरशित कर सकते हैं आपका बॉस हो आपकी कोई गर्फरेंड हो या फिर आपका पती हो या फिर कोई आपका बेटा हो जो की बुरी संगत में फस गया हो और आपकी कहीं में ना हो तो भी आप इसको प्रियोग में ला सकते हैं किसी भी तरह की जानकारे के लिए मुझे कॉल करें 999-284-1625 धन्यवाद